नमस्कार दोस्तों, welcome to home plan for you. आज हम जो प्लान डिस्कस करेंगे उसका साइज है 29 फीट इंटू 29 फीट, यानी कि आपका 841 स्क्वायर फीट। इसमें होगा आपका 2 BHK और इसका अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट हो जाए आपका 10.5 लाख, यानी कि 10,50,000 अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट हो जाएगा। और इसमें जो आपका हो जाएगा ये हो जाएगा आपका मेन गेट, मेन गेट का राइट साइड में हो जाएगा आपका स्टेयर और यहाँ पर हो जाएगा आपका पार्किंग स्पेस, तो स्टेयर कम पार्किंग हो जाएगा। ये हो जाएगा आपका किचन, यहाँ पर हो जाएगा आपका एक लंबा सा लिविंग रूम, यहाँ पर हो जाएगा आपका डाइनिंग स्पेस, किचन का सामने ही हो जाएगा। ये हो जाएगा आपका पहला बेडरूम और ये हो जाएगा आपका एक लंबा सा टॉयलेट और ये हो जाएगा दूसरा बेडरूम। ऐसे हो जाए आपका 29 फीट और ऐसे भी हो जाए आपका 29 फीट। रिक्वेस्ट करता हूँ वीडियो को एंड तक देखें क्योंकि आपको प्लान का सब कुछ पता चल जाए। और प्लीज़ दोस्तों हम आगे इसका डिटेल एस्टिमेट, इसका डिटेल साइज और इसका इंटीरियर भी देखेंगे, आपको सब कुछ पता चल जाएगा, कुछ भी डाउट नहीं रहेगा। इसलिए प्लीज़ दोस्तों एंड तक देखिए और चैनल को प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए। ये जो 29 फीट जैसे है, हम ऐसे स्क्वायर सीरीज शुरू किए हैं। ऑलरेडी हम आपका जो स्क्वायर साइज का जो भी प्लान चाहिए आपको मिल जाएगा। ये हो गया आपका आज का जो प्लान है उसका फुल व्यू, अभी हम देखेंगे आज का जो 2 BHK का House Plan है उसका इंटीरियर। ये हो जाएगा आपका मेन गेट, मेन गेट का राइट साइड में हो जाएगा आपका स्टेयर, स्टेयर का ऑफ यहाँ पर हो जाएगा और यहाँ पर लैंडिंग कर देंगे। यहाँ पर आप बाइक रखने के लिए आपको पार्किंग मिल जाता है। जो आपका मेन गेट का लेफ्ट साइड में आपको मिल जाता है किचन। ये हो गया आपका स्लैब और इसी कॉर्नर पर हो जाएगा आपका स्लैब के ऊपर हो जाएगा आपका एक सिंक और स्लैब के ऊपर हो जाएगा आपका एक स्टोव और इसी कॉर्नर पर हो जाएगा आपका फ्रिज, जो कि किचन के सामने ही आपको मिल जाता है डाइनिंग स्पेस। और यहाँ पर हम बेहतरीन सा एक 6 सीटर का डाइनिंग टेबल दिए हैं और इसी कॉर्नर पर हो जाएगा आपका वॉश बेसिन, जो कि डाइनिंग पर्पस यूज के लिए हो जाएगा। वह लिविंग स्पेस है, ये हो जाएगा। यहाँ पर हम एक सोफ़ा डाले हैं, यहाँ पर भी स्पेस है, आप कुछ भी यूज कर सकते हैं, यहाँ पर आपको स्पेस मिल जाता है। जो आपका पहला बेडरूम है हम इसी कॉर्नर पर दिए हैं एक मिरर यूनिट और डोर का राइट साइड पे जो कॉर्नर है यहाँ पर हो जाए आपका एक वेडड्रॉप और इसी कॉर्नर पे हो जाए आपका एक बेड। जो आपका टॉयलेट है, टॉयलेट का लंबा सा मैं पहले बोला, आउटर वाल पे हो जाए आपका एक कमोड और यहाँ पर हो जाए आपका एक शावर और इसका नीचे हो जाए आपका टैप और यहाँ पर हो जाए आपका एक वॉश बेसिन, जो कि आपका टॉयलेट पर्पज यूज के लिए हो जाएगा। जो आपका दूसरा बेडरूम है हम इसी कॉर्नर पर और इसी वाल पर हम दिए एक मिरर यूनिट और डोर का लेफ्ट साइड पे जो कॉर्नर है हम यहाँ पर दिए एक वेडड्रॉप और इसी कॉर्नर पर आपका एक बेड।
प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं इसी चैनल पे आपके कमेंट के साइज़ के हिसाब से वीडियो अपलोड करता हूँ। बेल आइकन को प्रेस कर दे क्योंकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करें, लाइक करने से मुझे मोटिवेशन मिलता है। और शेयर ज़रूर करें दोस्तों, मुझे भी सपोर्ट दे और दूसरों को भी सपोर्ट दे, क्योंकि जो जिनको फ्री में House Pla चाहिए हमारा चैनल पे मिल जाता है उनके कमेंट के हिसाब से। प्लीज़ दोस्तों शेयर ज़रूर कीजिए। ये हो गया आपका इंटीरियर का फुल व्यू, इंटीरियर का फुल व्यू। हम आगे इसका डिटेल साइज और डिटेल एस्टिमेट भी देखेंगे। अभी हम देखेंगे आज का जो है 29 × 29 फीट का House Pla है उसका डिटेल साइज। ये हो आपका मेन गेट, मेन गेट हो जाए आपका 4 फीट का। जो आपका स्टेयर कम पार्किंग है उसका लेंथ हो जाएगा आपका 16 फीट 6 इंच एंड विड्थ हो जाएगा आपका 7 फीट। और जो इसमें जो ट्रेड है वो हो जाएगा 10 इंचेस का ट्रेड। इसका जो राइजर है वो हो जाएगा आपका 7 इंचेस का राइजर हो जाएगा, ये ट्रेड हो जाएगा। और जो आपका किचन है, किचन का लेंथ हो जाएगा आपका 10 फीट एंड विड्थ हो जाएगा आपका 7 फीट। तो किचन पर स्लैब है ये, इसका विड्थ हो जाएगा, थिकनेस हो जाएगा आपका इसका 25 फीट एंड इसका जो हाइट है वो हो जाएगा 32 इंचेस। और जो ये डोर है ये हो जाएगा आपका 42 इंचेस का और इसका जो हाइट है वो हो जाएगा 7 फीट। जो ये विंडोज है ये हो जाएगा 3 फीट का, ये विंडोज भी हो जाएगा आपका 3 फीट का। और यहाँ पर जो ये भी विंडोज है ये हो जाएगा आपका 3 फीट का। और जो ये डोर है ये हो जाएगा आपका 42 इंचेस का, इसका हाइट हो जाएगा 7 फीट। आपका डाइनिंग स्पेस यहाँ पर मिल जाता है, यहीं से यहीं तक लेंथ हो गया आपका 10 फीट 10 इंच एंड विड्थ हो जाएगा 7 फीट 8 इंच। जो ये विंडोज है ये हो जाएगा आपका 3 फीट का। जो आपका लिविंग स्पेस है, लिविंग स्पेस का लेंथ यहीं से यहीं तक हो जाएगा आपका 17 फीट 4 इंच एंड विड्थ हो जाएगा आपका 7 फीट 8 इंच। और जो ये विंडोज है ये हो जाएगा 3 फीट का विंडोज। जो आपका पहला बेडरूम है उसका लेंथ हो जाएगा आपका 11 फीट 8 इंच एंड विड्थ हो जाएगा 11 फीट। और जो ये विंडोज है ये हो जाएगा आपका 3 फीट का और ये जो विंडोज है ये हो जाएगा आपका 3 फीट का। इसमें जो ये डोर है ये हो जाएगा आपका 42 इंचेस का, इसका जो हाइट है वो हो जाएगा 7 फीट। जो आपका कॉमन टॉयलेट एक मिल जाता है, जो इसका लेंथ हो गया आपका 11 फीट का एंड इसका विड्थ हो जाएगा आपका 4 फीट। और जो ये डोर है ये हो जाएगा 30 इंचेस का, इसका जो हाइट है वो हो जाएगा 7 फीट। और जो ये जो वेंटिलेशन के लिए हम दिए हैं ये हो जाएगा आपका 2 फीट का। और जो आपका दूसरा बेडरूम है इसका लेंथ हो गया आपका 11 फीट एंड इसका विड्थ हो जाएगा आपका 10 फीट। और ये विंडोज हो जाएगा 3 फीट, ये विंडोज हो जाएगा आपका 3 फीट का। और ये डोर हो जाएगा आपका 42 इंचेस का, इसका हाइट हो जाएगा आपका 7 फीट। और जो हम थिकनेस लिए हैं, जो आपका वाल थिकनेस ये हो गया आपका 10 इंचेस का, जो कि आपका 9 इंचेस वाल होता है। इसमें जो आपका मोटर मिल जाता है, आपका प्लास्टर हो जाता है, वो हो जाता है 10 इंचेस हो गया आपका। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अच्छा लगा तो लाइक करें और शेयर ज़रूर करें क्योंकि दूसरों को भी कुछ हेल्प हो जाए। कमेंट करके ये बताएं कि आपको कौन सा साइज़ का प्लान चाहिए और प्लान कैसा लगा ज़रूर फीडबैक दीजिए दोस्तों। ये हो गया आपका डिटेल साइज़ का फुल व्यू।
डिटेल साइज का फुल व्यू। और प्लीज़ दोस्तों हमें सोशल मीडिया पर जहां पर आप यूज करते हैं जो भी हमें फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पर भी हमारा homplan4u है, फेसबुक पे भी हमारा पेज है homplan4u, Twitter पे भी हम ज़रूर फॉलो कीजिए, हम सभी पर अपडेट रहते हैं, आपको सभी पर आपको प्लान मिल जाएगा। प्लीज़ दोस्तों हमारा सोशल मीडिया पर भी फॉलो ज़रूर कीजिए दोस्तों। हम आगे इसका डिटेल एस्टीमेट देखेंगे। अभी हम देखेंगे आज का जो प्लान है उसका अप्रोक्सीमेट एस्टीमेट। इसमें जो आपका मटेरियल कॉस्ट हो जाता है जो कि 65% होता है वो हो जाता है 6,82,500, जो कि लेबर चार्ज होता है 25%, वो हो जाता है आपका 2,62,500। जो इंजीनियर कॉस्ट और जो आपका कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट जो होता है वो होता है 10%, जो हो जाता है 1,05,000। प्लीज़ दोस्तों हमारा channel homplan4u को ज़रूर सब्सक्राइब करें और यहाँ पर जो बेल आइकन होगा इसको प्रेस कर दे, क्योंकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं आपको फ्री में ही प्रोवाइड प्लान करता हूँ, आपके कमेंट के हिसाब से ही प्लान अपलोड करता हूँ दोस्तों। प्लीज़ दोस्तों ज़रूर हमें सपोर्ट दीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए। आप शेयर नहीं कर रहे हैं, सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, प्लीज़ दोस्तों आपको रिक्वेस्ट करता हूँ, प्लीज़ दोस्तों शेयर ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए दोस्तों। आप बिल्कुल सपोर्ट नहीं दे रहे हैं दोस्तों, इतना सारा प्लान आपको फ्री में देता हूँ फिर भी आप सपोर्ट नहीं देते। प्लीज़ दोस्तों इसका जो मटेरियल कॉस्ट हो जाता है, इसमें सीमेंट का कॉस्ट हो जाता है 1,15,500, सैंड का चार्ज हो जाता है आपका, जो सैंड का मटेरियल का कॉस्ट हो जाता है 42,000, एग्रीगेट का हो जाता है 52,500, स्टील का हो जाता है 1,57,500, ब्रिक्स का हो गया आपका 73,500, टाइल्स का हो गया आपका 42,000, प्लम्बिंग का 31,500, इलेक्ट्रिकल का जो मटेरियल कॉस्ट हो जाता है आपका 31,500, जो सैनिटरी का हो जाता है 26,250, डोर विंडोज का 31,500, पेंटिंग का 47,250 और एक्स्ट्रा वार सेफ्टी के लिए ज़्यादा रखेगा हम रखे हैं 31,500। टोटल मिलाकर आपका अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट हो जाता है 10,50,000। प्लीज़ दोस्तों ये आपका अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट इसलिए कि ये आपका एरिया के हिसाब से आया, लोकेशन के हिसाब से ये डिपेंड करता है, आप कौन सा मटेरियल यूज करेंगे उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। जैसे आपका डोर विंडोज के लिए यहाँ ये जो है स्टैंडर्ड है, इससे आपको ज़्यादा लगेगा इफ़ अच्छा क्वालिटी करेंगे। प्लीज़ दोस्तों ये हो गया आपका एस्टिमेट का फुल व्यू। आज का जो प्लान है उसका PDF आपको इसका डिस्क्रिप्शन के उसका लिंक दे दूंगा, आपको मिल जाएगा। मिलते हैं नया वीडियो पे। Thank you.